आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही टेस्टी गेहूं के आटे और चावल के आटे से बनने वाला स्वादिष्ट नाश्ता। इस नाश्ते को हम दो तरीके से बनाएंगे, भाप से और बिना भाप के।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Ruchi Verma, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आने वाले हमारे अगली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो में जो भी कमी नज़र आ रही है प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगली बार मैं उन गलतियों को सुधारने की कोशिश करूंगी और उससे भी अच्छी वीडियो बनाऊंगी।
बेसन के फरे बनाने के लिए हमने 750 ग्राम बेसन लिया है। आप बेसन की जगह चने के दाल के भी फरे बना सकते हैं। बारीक कटे हुए दो बड़े प्याज को अब हम बेसन में डाल देंगे। साथ ही इसमें हम हींग डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 15 से 20 कलियां लहसुन की, एक बड़ा चम्मच खड़ी धनिया, एक छोटा चम्मच जीरा, 10 से 12 हरी मिर्च और लाल मिर्च। इन सभी मसालों को हम पैन में डालेंगे। इन मसालों को बिल्कुल हम धीमी आंच में 3 मिनट के लिए भून लेंगे। फ्रेंड्स, भुने हुए मसाले का स्वाद और कच्चे मसाले का स्वाद अलग अलग होता है। मसाले हमारे अच्छे से भून चुके, अब इसे हम प्लेट में निकाल देंगे। मसाला जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें नमक मिला देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लहसुन प्याज खाना नहीं पसंद करते तो आप इसे बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं। मसाला ठंडा हो चुका, अब इसमें हम नमक मिला देंगे और इसका हम सूखा पेस्ट तैयार कर लेंगे। नमक मिर्च के मसाले को हमने पीस लिया है। अब इसे हम बेसन में डाल देंगे और इसे आपस में हम अच्छे से मिला लेंगे। बेसन में मसाला हमारा बहुत अच्छे से मिल चुका है। 1 कप पानी लेंगे। पानी को हम बेसन में थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, हमें पानी एक साथ नहीं डालना है। बेसन का घोल बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अगर बेसन का घोल बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा तो फरे हमारे बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लगेंगे। बेसन का हमने एक टाइट डो अच्छे से तैयार कर लिया। बेसन का इतना टाइट हमने डो तैयार किया कि चम्मच से गिराने पे ये आसानी से गिर नहीं रहा है। बेसन का घोल अगर पतला हो जाएगा तो बेसन के फरे बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लगेंगे। जितना इसका टाइट डो होगा उतने ही स्वादिष्ट इसके फरे बनकर तैयार होंगे। बेसन के फरे हम दो प्रकार से बनाएंगे, एक हम चावल के आटे से बनाएंगे और दूसरा हम गेहूं के आटे से बनाएंगे। ये दोनों तरीके से काफ़ी स्वादिष्ट लगते हैं। 1.5 कप हम चावल का आटा लेंगे। चावल के आटे में हम 1 चम्मच देसी घी डालेंगे। 1 कप पानी लेंगे। पानी को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। घी का मोया हम आटे में अच्छे से लगा लेंगे। जितने अच्छे से इसका मोया लग जाएगा उतने ही स्वादिष्ट हमारे फरे बनकर तैयार होंगे। पानी भी गर्म हो चुका, अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा तैयार कर लेंगे। चावल का आटा हमें हल्का सख्त गूंथना, इसे हमें मुलायम नहीं गूंथना है। पानी हमें थोड़ा थोड़ा डालकर ही आटे को गूंथना। अगर एक साथ पानी डाल देंगे तो हमारा चावल का आटा गीला हो जाएगा।
चावल के आटे का डो हमें हाथों से खूब अच्छे से मसलना है। जितना अच्छा ये आटा मसल कर तैयार होगा उतने ही स्वादिष्ट हमारे फरे बनकर भी तैयार होंगे। चावल के आटे को गूंथने में सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है। बहुत ही अच्छा चिकना चावल का आटा गूंथ कर तैयार हो चुका। इसे गूंथने में हमें 4 मिनट लगे हैं। चावल के आटे को हम प्लेट में रख देंगे। अब हम गेहूं का आटा गूंथ लेंगे। गेहूं का आटा गूंथने के लिए 1 कप हमने गेहूं का आटा लिया है। अब इसे हम नॉर्मल पानी से इसका आटा तैयार कर लेंगे। गेहूं का आटा हमें बहुत ज़्यादा ना सख्त गूंथना और ना बहुत ज़्यादा मुलायम गूंथना, इसे हमें बिल्कुल नॉर्मल आटा गूंथ कर तैयार करना है। गेहूं का भी आटा गूंथ कर तैयार हो चुका है। चावल का आटा और गेहूं का आटा दोनों हमारे गूंथ कर तैयार हो चुके हैं। गैस पे हम कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में अब हम 1 लीटर पानी डालेंगे। पानी में एक उबाल आने तक हमें इसे गैस को फुल करना है। इसे फुल आंच में हम पकाएंगे। साथ ही हम दूसरी तरफ गैस में 1 लीटर पानी भगोने में रखेंगे। कढ़ाई वाले पानी में हम 1 चम्मच रिफाइंड डालेंगे। आप रिफाइंड की जगह कड़वा तेल या देसी घी भी डाल सकते हैं। अब हम एक जाली वाली प्लेट लेंगे। जाली वाली प्लेट में हम थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे। इस प्लेट को हमें भगोने पर ढकना है। पानी में जब तक अच्छे से उबाल आएगा तब तक हम अपने फरे बनाकर तैयार कर ले रहे हैं। फरे बनाने के लिए अब हम चावल के आटे की एक मीडियम साइज़ की लोई ले लेंगे। चावल के आटे के फरे हल्के मोटे अच्छे लगते, इसीलिए हमने मीडियम साइज़ की लोई ली है। लोई को हम कुछ सेकंड के लिए अच्छे से इसको रोल करके चिकना कर लेंगे। लोई को हम हल्का हाथों से दबाएंगे और इसे हम हाथों से ही हल्का बड़ा करेंगे। इसे हमें इतना बड़ा करना है कि जिससे हमारे फरे आराम से और अच्छे से बनकर तैयार हो जाएं। चावल के आटे को हमने इतना अधिक चिकना करके गूंथा था, फिर भी देखिए इसके किनारे फट रहे, क्योंकि चावल के आटे में लस बहुत कम होता है, इसीलिए इसके किनारे हल्के फट रहे हैं। बेसन को भरने से पहले एक बार हमने फिर से अच्छे से इसको मिला लिया है। 1 चम्मच भरकर हम बेसन लेंगे। बेसन के मसाले को हमने चावल की आटे की जो छोटी सी रोटी बनाई है उस रोटी पर हम मसाले को रखेंगे और इसे हम साइड से हल्का सा मोड़ देंगे। इसे हमें बिल्कुल गुजिया की तरह ही बनाना है। इसके किनारे को हम हल्का हल्का दबाते जाएंगे। ध्यान रखिएगा हमें इसे तेज़ नहीं दबाना, अगर तेज़ दबा देंगे तो ये फट जाएगा। बिल्कुल हल्के हाथों से इसको हमें साइड को बंद कर देना है। अगर आप इसको बंद नहीं करेंगे तब भी ये मसाला बाहर नहीं निकलेगा। बहुत ही अच्छे से हमने चावल के आटे के फरे को भरकर रख लिया है। इसी तरीके से हम चावल के आटे के सभी फरों को भर लेंगे। अब हम आपको गेहूं के आटे का भी फरा बनाकर दिखाते हैं। हमने एक मीडियम साइज़ की लोई ले ली है। लोई को हम एक बार अच्छे से चिकना करेंगे और चिकना करने के बाद इसमें हम सूखा आटा लगा लेंगे। सूखा आटा लगाने के बाद इसको हम बेलन की सहायता से एक बड़ी रोटी बेल लेंगे।
फरा बनाने के लिए हमने एक बड़ी रोटी बेलकर तैयार कर ली है। अब हम एक मीडियम साइज़ का छोटा ग्लास लेंगे। आप ग्लास की जगह कटोरी ले सकते हैं या फिर एक छोटा ढक्कन ले सकते हैं। अब इस ग्लास में हम सूखा आटा लगाएंगे और इसकी हम छोटी छोटी सी रोटियां काट लेंगे। इस तरीके से अगर आप फरे बनाएंगे तो आपके फरे बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होंगे। सभी रोटियों को हमने काट लिया है। इसका जितना भी एक्स्ट्रा आटा है उसे हम अलग कर लेंगे और इसको हम फिर से एक बार बड़ी रोटी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हमने जो छोटी रोटी बनाकर रखी थी उस रोटी को लेंगे और उसमें एक भरकर चम्मच हम मसाला रखेंगे। ध्यान रखिएगा, मसाला हमें उतना ही लेना है जितना उस रोटी में अच्छे से आ जाए। गेहूं के आटे के फरे को हम बिल्कुल बराबर बंद नहीं करेंगे, इसे हमें हल्का खुला ही रखना है। आप गेहूं के आटे के फरे बनाएं या चावल के आटे के फरे बनाएं, इन सभी फरों में हमें मसाला अच्छे से भरना है। अगर मसाला कम भरेगा तो फरे बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लगेंगे। चावल के आटे के फरे और गेहूं के आटे के फरे हमने दोनों बनाकर तैयार कर लिए हैं। गेहूं के आटे के फरे को हमने साइड से बिल्कुल बंद नहीं किया, हल्का खुला रखा और चावल के आटे को हमने पूरा अच्छे से बंद कर दिया है। पानी में उबाल अच्छे से आ चुका। अब हम भगोने पे जाली वाली प्लेट रखेंगे। जाली वाली प्लेट पे हमने पहले ही देसी घी लगा दिया था। अब इसमें हम चावल के फरों को रखेंगे। चावल के फरे को हमें एक एक करके रखना, हमें एक साथ नहीं रखना। अगर एक साथ रख देंगे तो ये चिपक जाएंगे। चावल के एक फरे को देखिए हमने खुला ही रखा, इसका बेसन बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। फरे पर अब हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर इसे हमें 30 से 35 मिनट तक पकाना है। कढ़ाई के पानी में भी अच्छे से उबाल आ चुका। अब गेहूं के आटे के फरे को हम एक एक करके डालेंगे। 7 से 8 फरे डाल चुके हैं। पानी में उबाल कम हो चुका। अब हम थोड़ी देर के लिए रुक जाएंगे। पानी में जब उबाल आएगा तब हम फरे डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे क्योंकि फरे में फीकापन ना लगे। पानी में उबाल आ चुका। बचे हुए फरों को भी हम डाल देंगे और इसे ढककर हम 30 मिनट के लिए पका लेंगे। कढ़ाई का ढक्कन हमने चावल वाले फरे पर रखा था। चावल वाले फरे पर अब हम दूसरा ढक्कन लगा देंगे। चावल के आटे के फरे को हम 35 मिनट के लिए पकाएंगे और गेहूं के आटे के फरे को हम 30 मिनट के लिए पकाएंगे। गेहूं के आटे की अपेक्षा चावल के आटे हमने हल्के मोटे बनाए और इसे हम भाप से पका रहे, इसीलिए थोड़ा सा इसको पकने में ज़्यादा समय लगेगा। चावल के आटे के फरे को पकते हुए 30 मिनट हो चुके। अब इसे हम खोल कर देख ले रहे हैं। 30 मिनट में हमारे चावल के आटे अच्छे से फूल कर पककर तैयार हो चुके, पर इसे हम 5 मिनट के लिए और पकाएंगे जिससे अंदर तक ही बिल्कुल अच्छे से पक जाए। 30 मिनट में हमारे गेहूं के फरे बहुत ही अच्छे से पककर तैयार हो चुके हैं। इसे एक बार हम चला लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप फरों को लोहे की कढ़ाई या एल्युमिनियम की कढ़ाई में बना रहे हैं तो आप बीच बीच में इसे ज़रूर चलाते रहे, नहीं लोहे की कढ़ाई में ही चिपक जाएंगे। चावल के आटे भी फरे बनकर तैयार हैं। गैस को हम बंद कर देंगे। फरे को हम भगोने पर से हटाकर इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। कढ़ाई वाले फरों को भी निकाल कर हम प्लेट में रख देंगे जिससे फरे हमारे जल्दी ठंडे हो जाएं।
फरा पकने के बाद कढ़ाई में जो थोड़ा सा पानी बचा इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम किसी ग्रेवी वाली सब्जी में यूज़ कर लेंगे। स्वादिष्ट फरे बनकर तैयार है। फरे को आप इस तरीके से भी खा सकते हैं या आप इसे फ्राई कर कर भी खा सकते हैं। ये दोनों तरीके से बेहद स्वादिष्ट लगते हैं। गैस पे हम कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में अब हम 2 बड़े चम्मच रिफाइंड डालेंगे। आप रिफाइंड की जगह सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो चुका। अब इसमें 2 चम्मच हम जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से चटकने लगा है। फरे भी बहुत अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब फरे को हम कढ़ाई में डालेंगे। कढ़ाई में हमें फरों को एक एक करके डालना, एक साथ नहीं डालना है। फरे को आप फ्राई करते समय भी फरों के आप छोटे पीस कर सकते हैं। हम फ्राई करने के बाद इसके छोटे पीस करेंगे। फरे को हमें तेज़ आंच में नहीं फ्राई करना, इसे हमें मीडियम आंच में ही फ्राई करना है। हम सभी फरों को फ्राई नहीं कर रहे, थोड़े से फरे हमने बचा लिए हैं, इसे हम बिना फ्राई किए ही खाएंगे। एक तरफ से अच्छे से फरे फ्राई हो चुके हैं, कलर भी अच्छे से सुनहरा आ चुका है। गेहूं के आटे को फ्राई करते समय हमें 7 से 8 मिनट का समय लगा है। ये अच्छे से फ्राई हो चुके, अब इसे हम निकाल लेंगे। सभी फरों को निकाल कर हम प्लेट में रख देंगे। अब उसी कढ़ाई में अब हम जो चावल के आटे के फरे बनाए हैं इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम चावल के आटों को भी हम फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चावल के आटे के फरे बना रहे हैं तो आप इसे फ्राई करके ही खाइएगा, क्योंकि ये बिना फ्राई किए कम अच्छे लगते हैं और फ्राई कर कर ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आटे के बने फरों को अब हम 2 पीस में काट लेंगे। आप इसे छोटा भी काट सकते हैं या 2 पीस में भी काट सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, हमारे बेसन के फरे कितने अच्छे से अंदर तक पककर तैयार हो चुके हैं। चावल के फरे को फ्राई करने में हमें 10 मिनट का समय लगा है। चावल के फरे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके। अब इसे निकाल कर हम प्लेट में रख लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही लाजवाब चावल के आटे के फरे और गेहूं के आटे के फरे दोनों हमारे पककर तैयार हो चुके हैं। चावल के आटे के फरे को भी अब हम 2 पीस में काट लेंगे। आप इसे छोटा छोटा भी काट सकते हैं या 2 पीस में भी काट सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, बेसन बहुत ही अच्छे से अंदर तक पककर तैयार है। अगर आप इसे कम समय में पकाएंगे तो बेसन अंदर तक बिल्कुल भी नहीं पक पाएगा और हमारे फरे भी बिल्कुल स्वादिष्ट नहीं बनकर तैयार होंगे। फ्रेंड्स, आप इसे किसी भी खट्टी मीठी चटनी के साथ खा सकते हैं या आप इसे चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।